इसे हम कहते हैं प्रोफेशनल डेवलपमेंट। इसका यूनिट का वो है व्यवसायिक प्रोफेशनल डेवलपमेंट। ये भी छोटा यूनिट है, दो या तीन दिन में ख़त्म हो जाएगा। बते वो उसके तरह से है, बिहारी जी का है ना, बिहारी के दोहा, सतसैया के दोहरे, याद नहीं है? हाई स्कूल या इंटर में आपने पढ़ा होगा। बिहारी की कविता नहीं पढ़े हैं? सतसैया के दोहरे जो नाव के तीर, देखत में छोटे लगे। लो। <laughs> तो इसी तरह से ये छोटा है, चैप्टर तो छोटा है लेकिन इसका महत्व बहुत है। अगर आप इसे समझेंगे तो आपके सेल्फ और प्रोफेशनल डेवलपमेंट दोनों के लिए। इसे हम कहते हैं व्यवसायिक, व्यवसायिक विकास, प्रोफेशनल डेवलपमेंट इस है। द इम्पोर्टेंस ऑफ, इसका पहला है the importance of, the importance of personal, importance of personal development, importance of personal development and professional development. Importance of, uh, the importance of personal development and professional development, यानी व्यक्तिगत और व्यावसायिक। अच्छा लिख रहे हैं, लिख लीजिए। The importance of personal development, actually development एक ही साथ हो जाना चाहिए। पर्सनल एंड यहाँ से हटा दें इसको, हाँ इसको हटा दें, पर्सनल एंड प्रोफेशनल डेवलपमेंट, दो बार लिखने की जरूरत नहीं है। The importance of personal and professional development लिख दिए हैं तो मत काटिए, अगर नहीं लिखे हैं तो ऐसे लिख लीजिए। द इम्पोर्टेंस ऑफ, तो व्यक्तिगत और व्यवसायिक विकास का महत्व, व्यक्तिगत और, व्यक्तिगत और, अ, व्यवसायिक विकास का महत्व। दूसरा है importance of, importance of continuous learning. पहले हम ये शुरू करेंगे what is the continuous learning, फिर हम इस पे आएँगे। तो इम्पोर्टेंस ऑफ कंटिन्यूअस लर्निंग यानी सतत सीखने का महत्व। इम्पोर्टेंस ऑफ कंटिन्यूअस लर्निंग, सतत सीखने का महत्व, सतत सीखने का महत्व, सतत सीखने का महत्व। अगला point professional, professional development, professional development and goal setting, Professional development and goal setting, professional development and goal setting. तो इंपॉर्टेंस ऑफ कंटिन्यूअस लर्निंग ये हो गया, professional development and goal setting, यानी व्यावसायिक विकास, व्यावसायिक विकास और लक्ष्य का निर्धारण, व्यावसायिक विकास और लक्ष्य का निर्धारण, व्यावसायिक विकास और लक्ष्य का निर्धारण। लास्ट लिख लीजिए आप, professional development plan, professional development plan, professional development plan, व्यावसायिक विकास की योजना, व्यवसायिक विकास की योजना। तो कल हम इसी टाइम और यही शुरू करेंगे यहाँ से कंटिन्यूअस लर्निंग, और फिर उसके बाद पर्सनल विकास क्या होता है, और फिर प्रोफेशनल विकास क्या होता है, गोल सेटिंग, और फिर इसके आगे। Please, okay, please, thank you, thank you.